मित्रो जे मातादी आप देख रहें धर्म सिक्षा मित्रो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मार्च 2022 में पंचक कब से कब तक रहने वाला है तो जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जोड़ करें साथ ही प्रतिक्रिया यानि की कमेंट बॉक्स में जे मातादी जोड़ लिखें मित्रो पंचक कब से कब तक है यह मैं बताऊं आपको उससे पहले थोड़ा पंचक के बारे में बताना चाहूँगा पंचक होता क्या है और इसमें क्यों किसी प्रकार का कारे मांगदी कारे नहीं करना चाहिए जैसा कि आप सभी जानते हैं सभी ग्रहों में सरवाधिक चंचल गरह जो होती है गतिसील गरह जो होती है वो चंद्रमा है लगभग सभा दो दिन में चंद्रमा एक रासी से दूसरी रासी में परव्यस कर जाते हैं ऐसे में जब चंद्रमा की इस्तिती कुम्ब और मीन रासी में होती है तो पंचक का निर्मान होता है तो सवा दो दिन और सवा दो दिन सवा दो दिन कुम्ब के और सवा दो दिन मीन के अर्था लगबग सारे 4-5 दिन का पंचक होता है इसी प्रकार से पंचक आप देखेंगे हर मेहने में ही आ जाता है कई बार एक मेहने में दो बार एक मास्क के आरम में और एक मास्क के समाप्ति के समय में पंचक आ जाता है पंचक एक असुब महूर्त है इसमें किसी प्रकार के सुबकारी को करने से हमें बजना चाहिए पंचक में और विवाहित लोगों की विवाह की बातें और कुछ महत्पूर्ण चीजों की खईदारी सभी प्रकार के मांगली कारिये नए घर का निर्मान करना छट ढालना आदी वर्जित है वाहन भी आपको नहीं लेना चाहिए इन दिनों में अगर पंचक के समय किसी व्यक्ति की मिर्तियों हो जाए तो उसका अंतिम संसकार में भी कुछ विशे साधानिया बरतनी चाहिए आए जानते मार्ज 2022 में पंचक कब से कब तक रहने वाला है तो मार्ज 2022 में पंचक का निर्मान दो बार होने वाला है एक तो मार्ज के आरंब में ही मंगलवार एक मार्ज को दिन के तीन बज का 46 मिनट से पंचक आरंब होगा जो कि सनीवार पांच मार्ज को रातरी के तीन बज कर 28 मिनट पर समाप्त होगा तो एक मार्ज से लेकर पांच मार्ज तक पंचक रहने वाला है दूसरा पंचक भी मार्च के अंत में लगने वाला है जो कि सोमवार 28 मार्च को रातरी के 11 बच कर 46 मेट से आरंब होगा और इसकी समापती अगले महने यानि की 2 अप्रेल को दिन के 11 बच कर 1 मेट पे होने वाला है तो इस प्रकार से मार्च में दो बार पंचक का निर्मान होगा तो वित्रो मुझे उमीद है इस वीडियो से आपको पंचक मार्च 2022 के बारे में संबून जानकारी मिल पाई होगी इसी तरह की अनिक ज्यानवर्धक वीडियो के लिए आपको जुरे रहना होगा धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहना होगा धर्मसिक्षा जै माता दी